दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्त, बड़ी दुख होता है यह सुनकर जब पता चलता है कि कोई ONPASSIVE का समर्पित founding members हमारे बीच अब नहीं रहा। खैर ये तो होनी है, होकर रहेगा, इसे टाल देने की क्षमता किसी में भी नहीं है। बट यह सोचकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि वे भी कितना अधिक उम्मीद लगाए होंगे, कितने बड़े-बड़े सपने संजोए होंगे ONPASSIVE से, सबके सब अधूरे रह गए, कुछ भी पूरा होते हुए उन्होंने नहीं देख सका अपनी जिंदगी में। हम दुआएँ तो बेशक कर रहे हैं उनकी आत्मा के शांति के लिए एंड ईश्वर के श्री चरणों में स्थान मिल जाने के लिए, बट मेरे समझ से अगर ONPASSIVE से कुछ छोटे-मोटे जरूरत और सपने भी उनके पूरे हो गए रहते तो निश्चित रूप से उनके आत्मा को शांति मिल जाती। वे भी ONPASSIVE से कितने बड़े-बड़े ख्वाब बुने होंगे हम समझ सकते हैं। दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए विदा होने से पहले उनके भी मन में बस एक ही बात चल रहा होगा कि आज भले हमारी गरीबी और हमारी असफलता पर लोग हंस रहे हैं, बट जैसे ही ONPASSIVE से हमारी सक्सेस का शुरुआत होगा, हमारा जिंदगी बदलने लगेगा, हमारे जरूरत और सपने सभी पूरे होने लगेंगे, हमारे पास लग्जरी गाड़ियाँ, लग्जरी बंगले, लग्जरी लाइफ सब कुछ होगा। हम जरूरतमंद के लिए हॉस्पिटल बनवाएँगे, स्कूल बनवाएँगे, हजारों जरूरतमंद के आर्थिक मदद करेंगे, उनके सारे अरमान सभी सपने धरे के धरे रह गए। सपने संजोए थे जरूरतमंद के लिए हॉस्पिटल बनवाने के, और बहुत सारे ऐसे founding members थे खुद के ही सही इलाज के अभाव में दुनिया छोड़कर चले गए। दोस्त, यह सही बात है कि होनी हो के रहेगा, होनी को कोई कुछ भी करके टाल नहीं सकता, बट यह कहने को जरूर रह जाता है कि अगर समय पर समुचित इलाज हुआ रहता तो जान बच सकती थी। अब उनके बच्चों या फैमिली का आगे का जीवन कैसा होगा, यह भविष्य की बातें हैं। हम अपने दिल को संतोष देने के लिए भले यह कह देते हैं कि चलिए जाने वालों को रोक कौन सकता है, बट उन्होंने जो ONPASSIVE का फाउंडर पोजीशन ले रखा है, oconnect के सब्सक्रिप्शन ले लिए हैं, समझिए विरासत में वे बहुत बड़ी परिसंपत्तियाँ छोड़कर गए हैं अपनी फैमिली के लिए, जिससे आने वाली सात पीढ़ियाँ तक मौज करेगी। बट यह सच्चाई है कि ये सब गर्भ की बातें हैं, भविष्य की बातें हैं। कैसा होगा, क्या होगा और कब होगा, यह पूरी तरह से सुनिश्चित नहीं है। हाँ, आगे चल के हमारा जीवन बहुत बेहतरीन होगा, आगे चल के हमारे सभी ख्वाब हकीकत में बदलेंगे, यह उम्मीद और सपना जरूर है। और यह पूरी तरह से भूत या वर्तमान की बातें नहीं है, बल्कि ये सबके सब भविष्य की बातें हैं। क्या होगा और क्या नहीं होगा, ये सब फ्यूचर की बातें हैं। ऐसे बहुत सारे founding members हैं जो कर्जे उधारी लेकर जल्दी से जल्दी अपनी गरीबी मिटाने की आस में एक नहीं बल्कि पांच पांच दस दस अकाउंट भी ले लिए हैं और oconnect का सब्सक्रिप्शन लेकर अपने सभी अकाउंट को एक्टिवेट भी कर लिए हैं। कोई मेहनत मजदूरी करके रोज के दो चार पांच सौ रुपये कमाने वाला इंसान अपनी जिंदगी बदलने और अपने सपनों के पूरे होने की आस उम्मीद लिए किसी से इंटरेस्ट पे कर्जे लेकर पांच पांच दस दस अकाउंट ले लिए हैं एंड oconnect के सब्सक्रिप्शन भी ले लिए हैं। आज वे किन हालातों में जी रहे हैं बस वे ही समझ रहे होंगे। हम लोग तो बस बड़ी आसानी से दो शब्द कह देते हैं अपनी जुबान से कि धैर्य रखिए, सब कुछ बहुत जल्द होने वाला है।
और इन्हीं अनमोल शब्दों को सुनकर वह लाख दो लाख के कर्जे भी ले रखे हैं इंटरेस्ट पे कि चलो अब क्या कोई फिक्र करना, अब तो सब कुछ शुरू होने जा ही रहा है, कर्जे उधारी भी चुटकियों में चुका देंगे और टेंशन फ्री होकर शानदार जीवन भी जिएंगे। बट हकीकत में देखा जाए तो इस तरह के शब्दों ने उसे टेंशन फ्री करने के बजाय और अधिक बढ़ा दिया है उनके टेंशन को। हर हफ्ते हर महीने कर्ज देने वाले अपने लाव लश्कर के साथ पहुंचते रहते हैं उनके घर पे, और जैसे जैसे लीडर्स या मिस्टर एस किसी चीज के शुरू होने का कोई अनाउंसमेंट करते हैं, बेचारा उसी आधार पे वो भी उन्हें डेट पे डेट देते रहता है कि बस अब इनकम शुरू होने ही वाला है, नेक्स्ट मंथ में आपको सारे कर्जे ब्याज सहित चुका दूंगा मैं। बट ऐसा कब तक चल सकता है? हमें तो समझा दिया जाता है कि टेक्नोलॉजी है, थोड़ा समय इधर उधर हो सकता है, और हम समझ भी लेते हैं, क्योंकि नहीं समझने के अलावा कोई दूसरा विकल्प भी नहीं है हमारे पास। बट जिसने कर्ज दिया है भला उससे क्या मतलब है किसी टेक्नोलॉजी से या किसी अपडेट या अनाउंसमेंट से? उससे तो समय पर उसका ब्याज मिलना चाहिए, और अगर समय पर उसका ब्याज भी नहीं मिल सका तो फिर वह अत्यधिक दबाव डालना शुरू कर देता है ब्याज सहित अपने पूरे मूलधन वापस करने के लिए। और कुछ इन्हीं सब वजहों से बहुत सारे founding members बहुत अधिक टेंशन और डिप्रेशन में जीने लगे हैं, और उसमें से कुछ लोग असमय काल के गाल में भी समा रहे हैं। दोस्त, इसमें निगेटिव पॉजिटिव जैसी कुछ भी बातें नहीं है, जो हकीकत में देख पा रहा हूं, महसूस कर पा रहा हूं, बस वही बयां कर रहा हूं। सीईओ मिस्टर एस के बार बार कमिटमेंट करने से और अभी तक लगभग बार बार कमिटमेंट फेल होने से मार्केट में छवि खराब हो रही है, एक तरह से बदनामी हो रही है ONPASSIVE की भी और उनकी भी, जो कि ONPASSIVE के किसी भी founding members को अच्छा नहीं लगता है। बट वह करे भी तो क्या करे, ना चाहते हुए भी उसे बहुत कुछ सुनना पड़ता है, बर्दाश्त करना पड़ता है। और चूंकि करंट सिचुएशन वैसा है भी, तो किसी को जवाब भी दे तो भला क्या दे। सारे लोगों को जवाब बस एक ही चीज से मिल जाएगा, जब ONPASSIVE के हर एक founding members के सफलता का शुभारंभ हो जाएगा, उन्हें ट्रैफिक बोनस कमीशन मिलना शुरू हो जाएगा एंड जल्द से जल्द सारे पेंडिंग विड्रॉल का भुगतान हो जाएगा। जब तक ये सब होना शुरू हो नहीं जाएगा, किस किस को कोई रोकेगा कुछ बोलने से? लोग तमाम तरह की बातें करते ही रहेंगे। इसका सबसे सटीक उपाय बस यही है कि बिना अब देर किए जल्दी से जल्दी कैसे भी करके सब कुछ शुरू हो सके, जिससे हर एक founding members के वैलेट में एपल्स मिल सके और वे अपने जरूरत और सपनों को पूरे कर सकें, अपने कर्जे और उधारी को चुका सकें। जब सीईओ मिस्टर एस ह्यूमैनिटी के लिए, मानवता के लिए ही काम कर रहे हैं, तो फिर इस बात को वे कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं कि अपने समाज सोसाइटी में ONPASSIVE का founding members कर्जे उधारी ना चुका पाने के कारण जलील होता रहे, बेइज्जत होता रहे, लोग उसके गरीबी और लाचारी पर हंसते रहें, उसके मजाक उड़ाते रहें। हमेशा फाउंडर पोजीशन के वैल्यू की बातें की जाती है और यह भी कहा जाता है कि फाउंडर पोजीशन लेने के बाद से लोगों के वैल्यू काफी बढ़े हैं। बट ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। वैल्यू किसी का तब बढ़ेगा जब उसके जीवन में कुछ परिवर्तन दिखेगा, जब उसके सारे जरूरत और सपनों को ONPASSIVE से पूरे होते हुए लोग देखेंगे।
अभी तो ऐसे बहुत सारे founding members हैं जो मोहताज हैं एक एक पैसों का। वे अपने कर्जे और उधारी तक नहीं चुका पा रहे हैं। कर्जे चुकाना तो अभी बड़ी दूर की बातें हैं, उसके ब्याज तक वे समय पर नहीं चुका पा रहे हैं, जिसके चलते अपने समाज सोसाइटी के सामने उन्हें बार बार जलील होना पड़ता है, बेइज्जत होना पड़ता है। वे founding members समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिर यह कैसा वैल्यू है फाउंडर पोजीशन का। आखिर किसी कंपनी का ओनर, किसी कंपनी का सर्वे सर्वा भला यह कैसे बर्दाश्त कर सकता है अपने ही founding members को बार बार जलील होते हुए देखकर? इससे तो कंपनी और कंपनी ओनर का ही बदनामी होना है, नाम खराब होना है। और कोई भला यह कैसे चाह सकता है कि उसकी बदनामी हो, उसके नाम खराब हो? आज अधिकतर founding members यही चाह रहे हैं कि कुछ भी करके जल्दी से जल्दी शुरुआत हो जाए हमारे कामयाबी का, ताकि हम बेहतर जीवन भी जी सकें और OnPassive and CEO mister S के विरुद्ध निगेटिव बोलने वालों के भी जुबान पे ताले लग जाएं। क्योंकि बार बार के कमिटमेंट करने से, बार बार के अनाउंसमेंट करने से और उसके अनुरूप कुछ भी नहीं होने से जाहिर सी बात है कि किसी का भी विश्वास और भरोसा कम होने लगेगा, उनका मनोबल डाउन होने लगेगा। अगर कुछ होने को लेकर शुरू से लेकर आज तक कोई कमिटमेंट, कोई अनाउंसमेंट नहीं हुआ रहता, इससे किसी को भी कुछ खास तकलीफें नहीं होती। बट किसी चीज के होने का बार बार सालों से कमिटमेंट किया जा रहा हो, अनाउंसमेंट किया जा रहा हो और उसके अनुरूप कुछ भी नहीं हो रहा हो, तो इससे कोई भी नाउमीद होने लगेगा। इससे तो कहीं अधिक बेहतर होता कि जो आज कुछ लीडर्स कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी है, उसमें समय लगता है, हर बड़ी सफलता मिलने में समय भी बहुत अधिक लगता है। तो आज इसी बात को लेकर कई सारे founding members कह रहे हैं कि मिस्टर एस तो एक IT expert हैं, एक कुशल लीडर और मार्केटर भी हैं, क्या उन्हें इस बात का एहसास नहीं होगा कि कितना समय लग जाएगा ONPASSIVE को सफलतापूर्वक धरातल पे आने में एंड founding members के सक्सेस के शुरुआत होने में? उन्हें हर चीज के बारे में पता होगा, क्योंकि इन सब चीजों के वे एक्सपर्ट हैं, विशेषज्ञ हैं। उनसे कुछ भी नहीं छुपा होगा। वे हर एक चीज के बारे में अवश्य जानते होंगे कि कब तक क्या क्या हो सकता है। उन्हें तो दो तीन साल पहले ही यह बात अनाउंसमेंट कर देना चाहिए था कि ONPASSIVE को पूरी तरह से तैयार होकर धरातल पे आने में अभी दो तीन साल का समय लग जाएगा, आपके सफलता के शुरू होने में अभी और दो तीन साल का समय लग जाएगा। ये बात वे 2020 में ही बोल सकते थे और ऐसा हो गए रहता तो आज कोई भी founding members परेशान नहीं होता और ना ही कोई हंसी मजाक ही उड़ाता किसी founding members का, क्योंकि यह सबको पता रहता कि जो कुछ भी होगा वह 2024 में ही होगा, इस महीने हो जाएगा, उस हफ्ते हो जाएगा, अब हो जाएगा, तब हो जाएगा के चक्कर में पड़ के बहुत सारे founding members बिल्कुल बेजान से हो गए हैं। बहुत सारे लोग तो सिर्फ इसी से इनकम कमीशन आने के भरोसे बैठे रह गए हैं कि अब क्या कुछ करना, अब तो ONPASSIVE से हमें वो सब कुछ मिलने जा रहा है जिसका हम इंतजार कर रहे हैं। सितंबर 2023 से पैकेज परचेजिंग स्टार्ट होने के बाद से तो काफी बेसब्री से इंतजार है सभी को ट्रैफिक बोनस कमीशन के मिलने का, क्योंकि ऐसा ही होने को कहा गया था। तभी बहुत सारे founding members ने जैसे तैसे कुछ भी करके जल्दी से जल्दी सब्सक्रिप्शन लिए oconnect का। उन्हें इस बात का डर था कि कहीं हम सफलता के दौर में पीछे ना छूट जाएं, लेकिन अब एक एक दिन देर होने से परेशानियां बढ़ रही हैं अधिकतर founding members की।
और एक तरह से छवि भी खराब हो रहा है, बदनामी भी हो रहा है कंपनी का और कंपनी के सीईओ का भी। ये कोई माने या ना माने, बट ये हकीकत बात है, इससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। सीईओ मिस्टर एस के लिए बहुत अधिक आदर और सम्मान है हर एक founding members के दिल में, बट उसे हमेशा हमेशा तक बरकरार रखने के लिए उन्हें founding members की भावनाओं को समझना होगा, उनके चाहत को समझना होगा, वे किन चीजों के शुरू होने के मिलने के प्रतीक्षा में हैं, इसे दिल से उन्हें महसूस करना होगा और जल्दी से जल्दी हर एक founding members के उम्मीदों और भरोसे पर उन्हें 100% खरा उतरना होगा। जो भी कमिटमेंट किए हैं founding members से, उसे जल्द से जल्द पूरा करना होगा, ताकि founding members के जान में जान आ सके, उनका मुरझाया चेहरा खिल सके, खुशी के मारे उनका रोम रोम प्रफुल्लित होने लगे और वे पूरी तरह से टेंशन और डिप्रेशन फ्री हो सके, समाज सोसाइटी में उनका मान सम्मान बढ़ सके, वैल्यू बढ़ सके। मुझे पूरा भरोसा है कि अब किसी भी हाल में देर करना नहीं चाहेंगे सीईओ मिस्टर एस, वे हर एक founding members का जीवन खुशियों से भर देंगे। कि उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।